दोस्तों, मोदी सरकार के बुलडोजर वाले न्याय पे Supreme Court का चाबुक चल गया है। बुलडोजर एक्शन पर Supreme Court ने सख्त टिप्पणी करके कहा कि अगर कोई आरोपी है भी तो भी उसके घर आप बुलडोजर नहीं चला सकते, आप उसका घर नहीं गिराया जा सकता है। दोस्तों, मोदी सरकार के सभी डबल इंजन राज्यों पे Supreme Court ने एक साथ हथौड़ा चला दिया है। पूरा मामला समझाएंगे आपको इस वीडियो में दोस्तों, तो वीडियो के आखिर तक बने रहिएगा। नमस्कार, स्वागत है आपका The Kantap में, मैं आपके साथ गेटी भाटिया। जमीयत उलेमा ए हिंद के द्वारा उठाए गए इस मुद्दे पर जस्टिस गवई और जस्टिस केवी विश्वनाथन की बेंच ने शासन और प्रशासन यानी मोदी सरकार और उनके उन सभी डबल इंजन राज्यों की कार्यवाही पर सवाल उठाते हुए कहा कि अगर कोई दोषी है भी, साबित हो भी जाता है तो भी उसका घर गिराना उचित नहीं है। दोस्तों, Supreme Court ने सोमवार को अपराधों के आरोपी व्यक्तियों के घर या संपत्ति को ध्वस्त करने की बढ़ती प्रवृत्ति की आलोचना करते हुए इसे बुलडोजर न्याय का मामला बताया। Supreme Court ने घोषणा की कि वो इस मुद्दे के समाधान के लिए दिशा निर्देश जारी करेंगे। हालांकि अदालत ने उत्तर प्रदेश द्वारा अपनाई गई स्थिति को भी स्वीकार किया और उसकी सराहना की, जिसमें कहा गया था कि विध्वंस केवल तभी किया जा सकता है जब संरचना अवैध मानी जाती है। दोस्तों, आरोपियों के घर पर बुलडोजर चलाने की घटनाओं पर कड़ा रुख दिखाया गया है। वहीं आपको यह भी बता दें कि Supreme Court में दोषियों के घरों पर बुलडोजर चलाने के मामले की सुनवाई के दौरान सॉलिसिटर जनरल ने कि ये कार्यवाही म्युनिसिपल कानून के तहत की गई थी और केवल अवैध कब्जे और निर्माण के मामलों में ही इसे लागू किया गया था। उन्होंने ये भी कहा कि ये कदम आरोपियों के अपराधों के आधार पर नहीं बल्कि अवैध कब्जे के कारण उठाया गया था। उत्तर प्रदेश में विध्वंस की कार्यवाही की सराहना करते हुए Supreme Court ने यूपी सरकार द्वारा प्रस्तुत हल्फनामे का जिक्र करते हुए कहा कि इसमें कहा गया है कि विध्वंस शक्ति से कानून के अनुसार किया जाएगा।
भारत के सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि किसी भी अचल संपत्ति को सिर्फ इसलिए ध्वस्त नहीं किया जा सकता क्योंकि आरोपी किसी अपराध में शामिल है और ऐसा विध्वंस केवल तभी हो सकता है जब ढांचा अवैध हो, यानी घर जो है अवैध तरीके से बनाया गया हो। दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से अदालत यानी Supreme Court में पेश होते हुए मेहता ने कहा कि राज्य द्वारा दायर पहले के हल्फनामे का हवाला उन्होंने दिया और उन्होंने कहा कि हल्फनामे में कहा गया है कि केवल इसीलिए कि किसी व्यक्ति पर किसी अपराध का हिस्सा होने का आरोप लगाया गया था, कभी भी उसकी अचल संपत्ति को ध्वस्त करने का आधार नहीं हो सकता है। वहीं जस्टिस बी आर गवई और के वी विश्वनाथन की पीठ ने यह भी कहा कि इस तरह के विध्वंस की अनुमति केवल इसलिए नहीं दी जा सकती क्योंकि कोई व्यक्ति किसी अपराध का आरोपी है। दोस्तों, कोर्ट ने आगे पूछा कि सिर्फ इसीलिए कि एक व्यक्ति आरोपी है तोड़फोड़ कैसे की जा सकती है। दोस्तों, दरअसल इस मुद्दे को मुसलमानों के घर को बुलडोजर से ढहाने के मामले से काफी जोड़ा गया, लेकिन मैं आपको बता दूं कि सिर्फ मुसलमानों का घर अगर टारगेट किया जाता होता इसमें, तो आप बताइए कि अयोध्या, अकबर नगर जैसी जगहों को फिर क्यों टारगेट किया जाता? पूरा का पूरा, अगर आप कभी गए होंगे, अयोध्या गए होंगे, राम मंदिर देखने गए होंगे, तो आप राम मंदिर से थोड़े दूर देखिएगा, कॉरिडोर बनाने के बहाने किस तरीके से लोगों को वहां से निकाल फेंका गया, वहां पर बुलडोजर चला के उनके घर को ध्वस्त कर दिया गया। लेकिन आप देखिएगा कि एक भी ऐसा घर जो बुलडोजर से ढहाया गया है उसमें एक भी आपको दोस्तों अमीर नहीं दिखेगा, पैसे वाले नहीं दिखेंगे, आपको सिर्फ गरीब दिखेंगे। गरीबों को टारगेट कर अक्सर उन्हीं के घर को निशाना बनाया गया है। बहरहाल, आप क्या सोचते हैं इस मुद्दे पर, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और देश दुनिया के तमाम खबरों के ऊपर नजर रखने के लिए आप हमारे चैनल The Kantap को सब्सक्राइब भी कर लें। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे दरख्वास्त करूंगी कि अभी फौरन आप सब्सक्राइब करें और साथ ही में बगल में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको हमारी खबरों का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। देखते रहिए The Kantap, मैं आपके साथ गेटी भाव्या। धन्यवाद।